नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का बहुत ही टेस्टी हलवा। ये हलवा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। साथ ही इसे हम आसानी से और झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे, रखेंगे पैन को, डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। घी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक कटोरी सूजी और सूजी को हम चलाते हुए घी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। लगातार सूजी को चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि सूजी गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए, हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। साथ ही इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाएगी। इसका मतलब है हमारी सूजी है जो भून करके रेडी हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी सूजी है वो भुन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे दो गिलास गर्म पानी। जी हाँ, हमें गर्म पानी का ही यूज़ करना है। इससे जो हमारा हलवा है बहुत ही ज़्यादा खिला खिला और दानेदार बनेगा। अब हम इसे लगातार चलाते हुए पकाते हैं जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। तो देखिए हमारा जो हलवा है वो गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी और चीनी को अच्छे से हलवे में मिक्स करेंगे चलाते हुए। तो ये देखिए हमने चीनी को भी हलवे में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम लेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो मैं डाल रही हूँ इसमें बादाम और किशमिश। तो आप अपने स्वाद के अनुसार कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। इन्हें भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट हम इसे और पकाएँगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे सूखा नारियल, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया था, तो उसे भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इससे भी इसका स्वाद है जो बहुत ही अच्छा आता है। अब हम गैस को बंद कर देंगे, हलवे को नीचे उतार लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारा हलवा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे प्लेट या थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो ये देखिए हमें 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, हलवा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे चाकू की सहायता से बर्फ़ी के शेप में काट रहे हैं। तो ये देखिए मैंने इसे दोनों साइड से काट लिया है। अब हम इसे चाकू की सहायता से इसके पीसों को इस तरह से निकाल लेंगे। ये बड़ी ही आसानी से निकल जाएँगे। तो दो, दोस्तों सूजी का हलवा है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये बहुत ही आसानी से और झटपट से बन कर के तैयार हो जाता है। इसमें ज़्यादा झंझट नहीं लगती है। साथ ही हम इसके ऊपर से ड्राई फ्रूट भी लगा सकते हैं, जिससे इसका और भी स्वाद बढ़ जाएगा। तो दोस्तों आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।